टॉपिक है critical angle and total internal reflection. क्या होता है और क्यों होता है, यानी क्यों तो होता है तो नेचर में होता है। ज़रा समझने की कोशिश करिए, फिर बात करते हैं। डेफिनेशन तो बात बात की बात है, सुनिए ध्यान से। हमने एक चीज़ बताई कि जब लाइट डेंसर से रेयरर मीडियम में जाती है, सघन से विरल में जाती है, तो नॉर्मल से दूर हट जाती है। ठीक है, ज़रा इस फंडा को देखिएगा। और ये भी कहा गया कि किसी दो मीडियम के लिए और किसी गिवन वेवलेंथ के लिए sine i upon sine r का रेशियो कांस्टेंट होता है। ठीक है, अब हमने कहा ये एक मीडियम डिवाइडर है, ठीक है, इसने दो मीडियम को डिवाइड किया, ये मीडियम डेंसर है और ये मीडियम रेयरर है। ठीक है, और ये हमने खींचा यहाँ पर नॉर्मल अभिलंब। ठीक है, जरा सावधान समझने की कोशिश करिएगा। और ये हमने लाइट रे डाली, ये लाइट रे नंबर है वन, किसी एंगल पे गिरी होगी, तो ये अब जाएगी जब रेयरर मीडियम में, तो रिफ्रैक्शन किस तरीके से होगा, ये नॉर्मल से दूर हट जाएगी या पास जाएगी, दूर हट जाएगी। ये नॉर्मल से दूर हट गई, यानी ये इस डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट हो गए। हम एंगल नहीं शो कर रहे हैं, ये दिख रहा है आपको। ठीक है, अब ये तो हमको मालूम है कि इस दोनों एंगल के लिए साइन आई और साइन are का रेशियो कैसा है, कांस्टेंट है। ठीक है, एक जब गाड़ी चलती है तो लिखा होता है कीप डिस्टेंस, तो हो सकता है कभी कभी गलत हो जाता है, फिर रब करना पड़ता है नहीं ये गलत हो गया, तो पहले समझ लीजिएगा। अब हमने क्या किया, एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ाया। ठीक है, ये लाइट नंबर टू है, तो sine i upon sine r के लिए अगर आप आई की वैल्यू बढ़ा रहे हैं तो अल्टीमेटली are की वैल्यू भी बढ़ानी पड़ेगी, तभी तो कांस्टेंट आएगा ना। तो यहाँ पर एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी बढ़ जाएगा, तो लाइट इधर कहीं आ जाएगी। अब आपने एंगल और बढ़ाया, नंबर थ्री लाइट, तो हमने देखा कि एक ऐसी पोजीशन आई कि लाइट 90 डिग्री पे रिफ्लेक्ट हो गई, यानी एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कितना हो गया, 90 डिग्री। इसी एंगल को कहते हैं Critical Angle. ठीक है, तो अगर डेफिनेशन हम समझें तो आप क्या लिखेंगे, सुनिए ध्यान से, कि डेंसर मीडियम का वो एंगल ऑफ इंसिडेंस जिसके लिए रेयरर मीडियम का एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कितना होता है, 90 degree, that angle is known as critical angle. तो पहली डेफिनेशन लिखिए Critical Angle की, <clears throat> the angle critical angle लिखिए, the angle of incidence, The angle of incidence कुछ ज़्यादा ही नहीं आपने लाइट को लिटा दिया है, पहले से इतना एंगल बढ़ा दिया है, अभी और आगे हम बढ़ेंगे तो दिक्कत आएगी ना। That angle of incidence, the angle of incidence in the denser medium, in the denser medium for which, for which the angle of refraction in the rarer medium is 90 degree. The angle of refraction in the rarer medium is 90 degree is called critical angle. सघन माध्यम का वो आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो, उसे हम क्रांतिक कोण कहते हैं। The angle of incidence in the denser medium for which the angle of refraction in the rarer medium is 90 degree is known as critical angle. समझ में आई बात, नहीं आई? अब जरा समझिएगा, पहले Critical Angle की पूरी लेसन साफ कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं total internal reflection में। देखो ध्यान से, लाइट मीडियम 1 से मीडियम 2 में जा रही है ना, अब हम इसको रब करते हैं, ये तो समझाने के लिए बताया गया है, ठीक है। इस डायग्राम को हम रब करते हैं, ये केवल समझाने के लिए बताया गया है। नहीं आप मत रब करिए, उसमें कोई दिक्कत, उसी में बना लीजिए, किंतु पहले से इतनी लाइट को लिटा दिए हो, ठीक है। हाँ, ये डेंसर मीडियम है, ये रेयरर है, है ना। ये हमने लाइट डाली, इंसिडेंट किया किस एंगल पर? Critical Angle पर। Critical Angle को कहीं कहीं पर सी लिखा जाता है, कहीं कहीं पर आई सी लिखा जाता है, कहीं कहीं थीटा सी लिखा जाता है। हम क्या लिखेंगे? सी। कहीं कहीं पर एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है तो आई सी लिख दिया, तो वो कोई बात नहीं, वो नाम उसमें होना चाहिए कि ये Critical Angle है। और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कितना हो गया, ये आर इज इक्वल टू कितना हो गया, 90 डिग्री। लाइट मीडियम 1 से मीडियम 2 में जा रही है, ठीक है। तो अब अगर हम Critical Angle की वैल्यू निकालना चाहें तो आप लिखेंगे by Snell's law, by Snell's law sine I, I क्या लिखा जाएगा यहाँ पर, आई यहाँ पर क्या है, सी, तो sine C upon sine R कितना होगा, sine 90 is equal to 1 mu two. 1 के रेस्पेक्ट में 2 का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, डेंसर मीडियम के रेस्पेक्ट में रेयरर मीडियम का इंडेक्स, जबकि होता तो उल्टा है, रेयरर के रेस्पेक्ट में डेंसर का ज़्यादातर होता है। तो हम इस, इसको कैसे लिख सकते हैं, साइन सी साइन 90 की वैल्यू 1, इसको हम चाहें तो 1 अपान टू म्यू वन लिख सकते हैं, ठीक है, यानी कि अगर हम टू म्यू वन निकालें, मतलब डेंसर मीडियम का रेयरर मीडियम के रेस्पेक्ट में इंडेक्स, ग्लास का एयर के रेस्पेक्ट में इंडेक्स, तो इसको लिखेंगे साइन, सॉरी ये उल्टा हो जाएगा, ये कॉस एक्स हो जाएगा, कॉस एक्स सी। तो ये आपका फार्मूला हो गया refractive index of denser medium और critical angle के बीच में जो रिलेशन होता है। समझ में आई बात? नोट करें इसको। अब हम बात करने जा रहे हैं total internal reflection, जरा समझने की कोशिश करिएगा। हमने कहा डेंसर मीडियम में अगर लाइट critical angle पे गिरेगी तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कितना हो जाएगा। अच्छा, अगर आप इसको critical angle से बड़े एंगल पे इंसिडेंट कराओ, अच्छा इस लाइट का नंबर वन डाल दो, इस लाइट का नंबर टू डाल दो, तो अगर आप, सॉरी ये क्या कर रहा हूँ, ये वन, वन इधर आ गई, इसको ये वन टू नहीं है, ये वन टू अलग कहीं डाल देना, ये कंफ्यूज, कंफ्यूज है नहीं, आप ये वन टू मान लिया ना वहाँ पर, तो हम वो डाल नहीं सकते ना। अब देखो टू डाल दिया, तो अब ये यहाँ पर एंट्री की, इसको थोड़ी मालूम है कि क्या होना है। इस एंगल के हिसाब से एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन की वैल्यू बढ़ना चाहिए घटना चाहिए? बढ़ना चाहिए नहीं, वैसे नहीं बढ़नी चाहिए, अदरवाइज स्नेल्स लॉ फेल हो जाएगा। तो बढ़ने के लिए क्या होगा, लाइट उसी मीडियम में वापस चली जाएगी, नहीं चली जाएगी? वो अंडरस्टूड है। जब एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन 90 से बड़ा हो जाएगा तो वो उसका रिफ्लेक्शन हो जाएगा। ये रिफ्लेक्शन नहीं हुआ है, हुआ रिफ्लेक्शन ही है, लेकिन रिफ्लेक्शन क्या कैसे हुआ, 90 डिग्री से बड़े होने की वजह से वो उसी मीडियम में वापस चली गई है। इसको कहते हैं total internal reflection. मतलब जब लाइट डेंसर मीडियम में critical angle से बड़े एंगल पर, मतलब यहाँ पर जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है I, that is greater than critical angle, तो angle of refraction becomes greater than 90 degree, तो लाइट उसी मीडियम में रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है। ये जो फिनोमिना लाइट का होता है इसी को हम कहते हैं total internal reflection. अब हेडिंग डालिए total internal reflection और उसकी थोड़ा डेफिनेशन लिखिए। Total internal reflection, उसको टी आई एफ कुछ टी आई आर बोलते हैं, वो शॉर्ट में भी बोल लेते हैं, ठीक है। देखिए, when the angle of incidence, when the angle of incidence in the denser medium, <clears throat> when the angle of incidence in the denser medium, in the denser medium is more than the critical angle, is more than the critical angle, is more than the critical angle, then The angle of refraction becomes more than 90 degree. ये अपने आप हो जाती है, मतलब उसने नहीं किया, अपने आप ये हो गया है। Angle of refraction becomes more than 90 degree and light ray reflect back in the same medium, and the light ray reflect back in the same medium. <clears throat> Main, sorry, in the same medium. This phenomena of this phenomenon of light is known as is known as total internal reflection. This phenomenon is known as total internal reflection. यानी कि इसके लिए कंडीशन क्या है कि जो लाइट गिरनी चाहिए वो critical angle से बड़े एंगल पे गिरनी चाहिए, ठीक है। अब आप कहेंगे कि ये total internal reflection और नॉर्मल रिफ्लेक्शन में अंतर क्या है? उसमें भी तो लाइट रे रिफ्लेक्ट बैक होती है। देखिए दो अंतर होते हैं, ज़रा समझने की कोशिश करिए। मैं आपसे कहूँ इस दीवार से टकरा के वापस लौट के आओ, गए खट से तान से टकराया, आगे रास्ता नहीं थी, वापस लौट के आ गए। और मैंने एक ऐसा कॉरिडोर बनाया कि आप यहाँ से गए और कहीं इधर से जाओ बाहर निकल जाओ, और गए घूम घाम के यहीं बाहर निकल आए हैं, इधर कहाँ आ गए। मतलब हमने ऐसा गली बनाई कि आप ऐसे घूम करके घूमते घूमते उस वहीं फिर लौट के आ गए। तो क्या कहीं टकराए आप? आप, आप गए थे उस गली में, बाई चांस वो मुड़ के उधर आ गई। देखो ध्यान से, रिफ्लेक्शन में क्या होता है? रिफ्लेक्शन में भाई total internal reflection और नॉर्मल रिफ्लेक्शन में अंतर क्या होता है और इसकी ज़रूरत क्या है हमको है। देखिए जब हम रिफ्लेक्शन करते हैं, लाइट रे ग्लास पे गिरती है, ग्लास तो ट्रांसपेरेंट होता है ना, लाइट रे को मालूम है कि पीछे पॉलिश किए हो, हैं, वो तो परिवार से घुस गई, आओ बेटा अभी नदी पार कर जाते हैं, चलो बाहर चलते हैं। और जैसे वो अंदर घुस गई, पीछे कौन? पॉलिश्ड, तो वो लाइट रे जाके उस पॉलिश पोर्शन से टकराएगी पहले? नहीं टकराएगी। तो जब टकराएगी तो थोड़ी बहुत तो अपनी एनर्जी को लॉस करेगी ना, और बाद में रिफ्लेक्ट बैक होगी। मतलब क्या हुआ कि जो रिफ्लेक्शन होता है उसमें लाइट की थोड़ी बहुत एनर्जी का लॉस होता है, because it strikes on the surface of the glass. ठीक है, क्या यहाँ कहीं स्ट्राइक हुई है? ये रास्ता था इसका चलने का, सिंपल रास्ता था, अपने आप रास्ता मुड़ के वहाँ चला गया, इसको कहीं टकराना नहीं पड़ा, तो इसमें एनर्जी का लॉस नहीं होता, ठीक है, और उसमें होता है। और इसमें जो इमेज बनेगी वो ज़्यादा ब्राइटर बनेगी, इसकी जो इमेज होती है वो ज़्यादा ब्राइट होती है, ठीक है। जैसे हम लोग पार्टी वार्टी में जाते हैं, पाउडर वाउडर लगा लिए, ठीक है, तो उसमें कौन सा रिफ्लेक्शन होता है? नॉर्मल रिफ्लेक्शन होता है। लाइट गिरी पहले और फिर हमारे चेहरे से रिफ्लेक्ट हुई, और फिर आप लगाए हो चश्मा, फिर आपके चश्मे में गिरी, वो रिफ्लेक्शन भी हुआ, तो आपको क्या पूरी की पूरी लाइट हमारे चेहरे पर जो गिरी थी रिफ्लेक्ट हुई थी? एक तो हुई नहीं थी, और थोड़ी कम पहुँची तो आपको हम कैसे नजर आएँगे? थोड़ा कम ब्राइट नजर आएँगे। और रिफ्लेक्शन अगर ज़्यादा हुआ तो ज़्यादा ब्राइट नजर आएँगे। अब, अब कुछ लोगों को तो भाई भगवान ने ब्राइट ही पैदा किया। अब एक तो ऐसे ही कभी दो चार दिन ना नहाए तो कोई दिक्कत नहीं, या नहा के जाओ तो कॉलेज वाले कहते क्या नहा के नहीं आए क्या, तो बताना पड़ता नहीं पियर से नहाए थे। अब मुँह ऐसा है तो पाउडर वाउडर लगा लो तो मित्रगण समझ जाएँगे पाउडर लगाए हो। तो वो रिफ्लेक्शन की वजह से हम सुंदर नजर आते, होते नहीं हैं हम सुंदर, ठीक है। हाँ, तो समझ में आ गई बात। लेकिन ये जो रूल है ना, आप इस डायग्राम को बनाना नहीं, आगे मैं समझा रहा हूँ, इसको बना लीजिएगा। ये जो रिफ्लेक्शन का रूल आप फॉलो करेगा, मतलब सुनिएगा, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल कितना होगा, बराबर होगा, ये भी आई होगा और ये भी आई होगा। सावधान, आप जरा समझिएगा। अगर मैं लाइट रे यहां पर गिराता हूं थ्री नंबर, तो अब बताओ रिफ्लेक्शन के बाद वो इस रीजन में जाएगा या इस रीजन में जाएगा, ऊपर या नीचे? अब नीचे जाएगा ना, क्योंकि एंगल ये बढ़ा दिया ना आपने, तो ये वाला भी एंगल बढ़ जाएगा, अब लाइट ऐसे जाएगी, थ्री नंबर, ठीक है। अगर फोर आप बढ़ा दीजिए तो ये ऐसे जाएगी फोर नंबर, और सीधे कर दोगे तो सीधे चली जाएगी, समझ में बात नहीं आई। फिर वो रूल फॉलो करेगा आपका सिंपल रिफ्लेक्शन का। तो सिंपल रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन और total internal reflection की बात समझ में आ गई, ठीक है। तो इस डायग्राम को पहले वाले को, बाद वाले को मत बनाइएगा, तो समझने के लिए आपको बना दिया, पहले वाले को बना लीजिएगा और ये डेफिनेशन लिख लीजिएगा, ठीक है। देखिए ये सब्सटेंस है, ये उनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, ये इनका critical angle है। जो वाटर होता है उसका इंडेक्स 1.33 होता है, पढ़ा होगा आपने। इंडेक्स बोले तो रिफ, ऐसे बोलना पड़ता ना बार बार जबान को, हाँ, <laughs> तो इसे बढ़िया इंडेक्स बोल दो। इसका इंडेक्स कितना 1.33 और critical angle कितना है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, वाटर बोले तो डेंसर मीडियम, वाटर बोले तो, तो वाटर से लाइट निकली, अगर 48 पॉइंट वाटर के अंदर से लाइट आ रही है, अब वाटर के अंदर से लाइट आ रही है मतलब भाई वाटर के अंदर कोई अगर सब्सटेंस आप देख रहे हो तो उससे लाइट आ रही होगी ना। अगर पानी के अंदर कोई चीज़ दिख रही है, मछली दिख रही है, तो उस मछली से लाइट आ रही होगी ना बाहर। तो अगर 48.75 पे लाइट गिरेगी तो 90 डिग्री पे वो रिफ्लेक्ट होगी, अगर 48 से ज़्यादा गिरेगी तो वो उसी मीडियम में, पानी में ही वो वापस चली जाएगी, ठीक है। समझ में बात नहीं आई। दूसरा होता है क्राउन ग्लास। देखो ग्लास दो प्रकार के होते हैं, एक क्राउन और एक फ्लिंट। क्राउन जो होता है वो लाइट को ज़्यादा फैलाता नहीं है, और फ्लिंट जो होता है वो फैला देता है। दो प्रकार के लेंस पढ़ाए जाएंगे, एक कॉन्वेक्स और एक कॉनकेव। कॉन्वेक्स का काम क्या होता है? लाइट को जोड़ना, एक जगह जोड़ना, ठीक है। क्राउन कौन पहनता है? राजा नहीं, जनरल को पहचानने के लिए। राजा का काम क्या होता है? पब्लिक को जोड़ना। वो अलग की बात है कि कभी-कभी राजा को राजा बने रहने के लिए पब्लिक को तोड़ना पड़ता है, ठीक है, राजा बने रहने के लिए तोड़ना पड़ता है। अगर हमको मालूम है कि ये पचास लोग तब खुश होंगे जब इन दस लोगों के बारे में कुछ गड़बड़ किया जाए, हाँ, सब बेकार है, तुम मेरे बेटे ही, आ जा बेटा, बेटा खुश, बेटा इसलिए खुश है। तो ये, ये कौन काम कौन करता है? फ्लिंट, फिकल्ड माइंडेड लोग। एक ईदी अमीन था, सुना होगा नाम आपने, तानाशाह था वो, ईदी अमीन, नहीं सुना उनका नाम, नहीं सुना, नहीं सुना होगा। वो, वो इंसान का मांस खाता था, उसके इंसान का। तो एक बार उसने कहा कि हमारे यहाँ जितने भी वो जो होते हैं ना, वो भीख भिखारी, सबको इकट्ठा किया जाए। अच्छा भिखारी खुश, राजा ने बुलाया, हाँ खुश हो गए, इन सालों सबको मार दो, न रहेंगे भिखारी न मांगेंगे भीख, बहुत भीख मांगते हैं। <laughs> और जो अच्छे अच्छे हो तो उसको कहा होगा, हाँ। तो क्राउन ग्लास का कौन बना होता है? कॉन्वेक्स। उसका काम क्या होता है? रेस को जोड़ना। जनता, जनता यहाँ पर नहीं है, जनता ना लिख देना पता चला। फ्लिंट ग्लास का बना होता है कॉनकेव। कॉनकेव का काम क्या होता है? एक मिनट, लाइट रे को तोड़ देना। तो इसका इंडेक्स ज़्यादा है। इंडेक्स ज़्यादा होने का मतलब ये हुआ कि लाइट इसमें ज़्यादा दूर भागेगी, ठीक है। और डायमंड का 2.42, इसको ज़्यादा ध्यान समझिएगा। डायमंड का इंडेक्स कितना होता है? सबसे ज़्यादा होता है। सबसे ज़्यादा नेचर में जितने सब्सटेंस पाए जाते हैं उसमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज़्यादा किसका होता है? डायमंड का। और उसका Critical Angle कितना होता है? तो डायमंड के अंदर मान लिया लाइट है, तो डायमंड को इस तरह तराशा जाता है। डायमंड तो भाई जब आप जानते हैं कि असली वो, वो कोयला है, कार्बन होता है ना, तो कार्बन जब बाहर निकला उसको तराशते हैं अलग अलग एंगल पे। ऐसा एंगल उसका जो बेंजीन रिंग की तरह बनाया जाता है कि उसमें जो Critical Angle कितना उसका होता है, यानी डायमंड के अंदर अगर लाइट है तो लाइट अगर 24.41 डिग्री पे गिरेगी डायमंड के अंदर से तो 90 डिग्री पे रिफ्लेक्ट होगी, अगर उससे ज़्यादा करेगी तो डायमंड से बाहर वो नहीं निकलेगी, उसके अंदर ही बनी रहेगी, ठीक है। इस कंसेप्ट को अभी हम बात करेंगे। अब हम total internal reflection nature में जो पाए जाते हैं उनके बारे में बात करने जा रहे हैं। हेडिंग डाल दीजिएगा, total internal reflection in nature and its technological application. बस लिखिए total internal reflection in nature. ये वैल्यूज याद कर लीजिएगा, याद हो जाए अच्छी बात है। ये याद रखिएगा इसका Critical Angle 24.41 होता है। अब देखिए total internal reflection nature में भी होता है, ठीक है। समझिएगा कुछ बातें, जैसे एक होता है Mirage, मैं Mirage क्या होता है? Mirage, इसको कहते हैं रेगिस्तान की मरीचिका।
Mirage को कहा जाता है रेगिस्तान की मरीचिका। मरीचिका वर्ड शायद मारीच से बना है। मारीच का नाम सुना होगा आपने? हाँ वही मामा मारीच। जो था वो दिखता नहीं था और जो दिखता था वो था नहीं। तो होता क्या है, रेगिस्तान में दूर पानी होने का भ्रम होता है, तो उसको कहते हैं Mirage. ठीक है, क्यों बनता है? Due to total internal reflection. आपने देखा होगा अगर गर्मी में कभी आप हाईवे पे जाएं सड़क पे, तो सड़क चमकती हुई नजर आती है। वो अलग की बात है, रात में हमारी खोपड़ी भी चमकती नजर आती है। नहीं, वो total internal reflection की वजह से नहीं होता है, वो नॉर्मल रिफ्लेक्शन की वजह से होता है। कभी बच्चे जाएंगे बाद में, सर गुड इवनिंग, हम समझ जाते हैं how they recognise A P Vajpayee is there because of my backward head, कहा कहा जाएगा, जो भी बैक साइड हेड, जो भी आप कहें उसको छोड़िए। अच्छा देखो, Mirage में एक होता क्या है, रेगिस्तान में होता क्या है, डायग्राम बढ़िया नहीं बना पाएंगे। ये रेगिस्तान का रेत है, रेत गर्म होता है सबसे ज़्यादा, सबसे जल्दी रेत गर्म भी होता है और सबसे ज़्यादा रेत ठंडा भी होता है। जाड़ों में मतलब गर, शाम को रेगिस्तान में ठंडक ज़्यादा होती है और गर्मी में जो दिन में गर्म होता है। तो देखिए, चूंकि रेत से लगी हुई एयर गर्म होती है,
फॉर्म में होता है रे, रे,
हैं ना, रेत वेव फॉर्म में नहीं होता है, तो वो वेव हवा चलने की, हवा नहीं चल रही ना, हमने रेत को हवा नहीं चलाई, यहाँ पर वैक्यूम में रखा हुआ है, बता रहे हैं रेत वेव फॉर्म में होता है। वो पिक्चरों में देखा होगा ना तुमने ना, अब पिक्चरों में तो जो हीरो जाता है रेत में चल भी जाता है और उधर निकल भी जाता है, और विलन जाता है तो साला रेत एकदम से आके उसके ऊपर इकट्ठा हो जाता है, हीरो निकल जाता है। <laughs>
गाने में देखा था, गाने में।
अच्छा गाने में
तभी तो गड्ढे में पानी दिखता है।
है,
गड्ढे में तभी तो पानी दिखता है।
अरे इधर देखो तुम, वहाँ गड्ढे में पानी नहीं दिखता अभी। हाँ सुनो इधर, यहाँ पर एक और बस बस हो गया। रेत गर्म होता है तो रेत से लगी हुई एयर गर्म होती है, तो रेयरर मीडियम होती है, और जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वैसे वैसे वो कम गर्म होती जाएगी, मतलब उतना कम नहीं होगी जाकर के, लेकिन थोड़ा कम गर्म होती जाएगी, यानी डेंस होती जाएगी। अब मान लिया यहाँ पर, मान लिया थोड़ी दूर पर एक पेड़ है, अब पेड़ हम इतना अच्छा नहीं बना पाएंगे और बनाएंगे ऐसे होता है कुछ, ऐसे चिड़िया बना दें, ये सब है, बना दें चिड़िया, अभी अभी और घटिया लगेगा, चिंता न करो। ये अभी अभी कुछ बना ही कहाँ है। अब देखो ये नीचे की एयर कैसी है, रेयरर मीडियम है, कैसी है, रेयरर मीडियम है। जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वैसे वैसे क्या हो जाएगी, इसका मीडियम डेंस होता जाएगा, यानी थोड़ा इसको नज़दीक बना दीजिएगा। अब आप बनाइएगा, हम इतना नहीं बनाएंगे, हम तो ऐसे बनाएंगे, ठीक है। अब इस पेड़ को देखने के लिए एक आदमी चाहिए, यहाँ पर एक आदमी ऐसे ठीक है, इसे देख रहा आ, आदमी ये देख रहा है,
लिख दीजिए नहीं लोगों को लगेगा रात में आत्मा घूम रही।
हाँ ठीक आदमी देख रहा है, ठीक, इस पेड़ को देख रहा है। तो पेड़ को देखने के दो तरीके हैं, एक तो पेड़ को डायरेक्ट देखेगा, ये पेड़ दिख जाएगा, अच्छा <laughs> अरे ठीक है, ऐसे ही आदमी बनेगा। अब आदमी बनाना है तो ऐसे ही बना सकते हो, ऐसे बना लो आदमी, अरे अभी तो आदमी है, अरे ठीक है, हम I am not artist. अच्छा वो ठीक हो, छोड़, वो जब ये लोग जब पूजा वूजा बनाती हैं वो तो ऐसे ही आदमी बनाती है, इंसान तो ऐसे ही बनाया हुआ। सुनिए ध्यान से, अब लाइट यहाँ से चली, लाइट ऊपर कैसा मीडियम है, डेंस है ना, और डेंसर से रेयरर में जा रही है ना, तो डेंसर से रेयर में जाएगी तो नॉर्मल से दूर हट जाएगी। तो यहाँ से लाइट गई और नॉर्मल से दूर हटती जा रही है, एक स्थिति ऐसी आएगी कि उसका total internal reflection हो जाएगा। एक ऐसी स्थिति आ सकती है, ऐसा लाइट जब डेंसर से रेयर, रेयर में जा रही है तो नॉर्मल से दूर हटती जा रही है। अब देखिए ये वाली जब लेयर मिली थी तो यहाँ से लाइट दूर हटी थी, यहाँ गई फिर और दूर हट गई, तो एक ऐसी पोजीशन आ सकती है जिसका total internal reflection हो जाए। अब ये क्या ऐसे देख सकता है? नहीं देख सकता है। इसको लाइट सब सीधे देखेगा तो उसको क्या लगेगा कि लाइट, लाइट तो यहाँ से आ रही है ना, तो ये चीज़ इसको कहाँ दिखाई पड़ेगी? ये यहाँ बता रहे गड्ढे में दिखाई पड़ेगी। ये पेड़ का सेम पेड़ है, ये सेम पेड़ है, हाँ थोड़ा सा, हाँ गड्ढे में चला गया पेड़, तो उसको पेड़ का प्रतिबिंब दिखाई पड़ेगा। पेड़ की इमेज कब बनती है? जब पानी हो। तो इसी प्रकार से पानी होने का भ्रम होता है। तो आपको एक कहानी केवल समझानी है, एग्जाम में लिखनी है क्या होता है, ठीक है, डायग्राम बन जाए तो अच्छी बात है। तो ये Mirage होता है, हल्का सा नोट कर लीजिए और अपने आप अच्छा बना लीजिए। दूसरा है looming, ये कहीं कहीं बुक पे नहीं दिया होता है, बस कम बोलिए हो गया, बस वो ज़्यादा नहीं। Looming होता है ठंडे प्रदेशों की मरीचिका, Mirage होता है गर्म प्रदेश की, रेगिस्तान की मरीचिका, और looming है ठंडे प्रदेश में। सुनिए ध्यान से, ठंडे प्रदेशों में क्या होता है, जब हम दूर कोई शिप देख रहे होते हैं तो हमको वो उल्टा लटका नजर आता है, उसका रीज़न समझिएगा। और इसमें डायग्राम ऐसे लेयर नहीं बनाएंगे, ये समुद्र है और मान लीजिए यहाँ पर कोई नाव है, ठीक है, यहाँ पर कोई नाव है, तो अगर यहाँ पर कोई व्यक्ति ब-, खड़ा हुआ है, इस नाव को देख रहा है इस प्रकार से, तो नाव से एक तो लाइट डायरेक्ट उसकी आंख में पड़ेगी, दिखाई पड़ेगी, थोड़ी लाइट ऊपर भी जा रही होगी ना, तो समुद्र की जो लेयर है वो ठंडी होगी, तो नीचे की एयर ठंडी होगी, और उसके ऊपर जाएंगे तो एयर कैसी होगी, गर्म, यानी कि डेंस रेयरर हो जाएगी। तो लाइट डेंसर से तो नॉर्मल से दूर हट जाएगी ना, तो एक ऐसी लाइट यहाँ आ सकती है जिसका total internal धीरे धीरे reflection हो जाए, ठीक है, ऐसे घूम जाए, और इसको पीछे बढ़ाने पर ये नाव यहाँ पर लटकी हुई इसको नजर आती है। तो ये ठंडे प्रदेशों में ऐसा होता है। इमेज तो ऐसी बनेगी ना, तो इमेज इसकी बनाओगे उल्टी तो यही इमेज बनेगी जा करके उसको, ठीक है, तो इसको looming कहते हैं, ठीक है। ऊपर वो देख इसी को रहा, अपने आप वहाँ दिखाई पड़ती है उसको, हाँ उसको लगेगा ना वहाँ पर है। ये ठंडे प्रदेशों में ऐसा होता है, इसको looming कहते हैं, नोट करिए। अगला है स्पार्कलिंग ऑफ डायमंड, ये स्पेलिंग होती है ना, स्पार्कलिंग, चमकता है डायमंड, ठीक है। जरा समझिएगा क्यों ऐसा होता है। डायमंड का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना बताया गया, अभी हमने वैल्यू बताई है ना, इसका इंडेक्स होता है 2.4 के आसपास होता है, और इसका जो Critical Angle कितना बताया गया, 24.4 डिग्री, लगभग लगभग है, वो तो एग्जैक्ट थोड़ी होगा। जरा समझिएगा डायमंड में होता क्या है। मैं डायमंड बना नहीं रहा हूँ, मैं कुल बता रहा हूँ। मान लीजिए ये डायमंड है, है नहीं ये डायमंड, हम बेंजीन रिंग बनाए दे रहे हैं, ये डायमंड है नहीं, लेकिन डायमंड किसी शेप का हो सकता है, होता है। अरे वाह, हो गया। अब सुनिए, इसके अंदर भरी होती है लाइट, क्या होती है? लाइट। इसको ऐसा कट किया जाता है कि लाइट जब यहाँ से, मान यहाँ लाइट गिरी, तो लाइट जब गिरे, ये कैसा मीडियम है, डेंसर है ना, और बाहर कैसा मीडियम है, रेयरर। हम इसको ऐसे तराशते हैं कि इसमें जब लाइट गिरे तो इसका जो एंगल ऑफ इंसिडेंस हो वो ग्रेटर देन Critical Angle हो, Critical Angle से बड़ा हो। तब ग्रेटर देन होगा तो उसका रिफ्लेक्शन कैसा होगा, Total internal reflection होगा ना, तो इसी में वापस लौट आएगा ना ये, कि बाहर निकलेगा, बाहर नहीं निकलेगा ना, निकल पाएगा। ऐसा उसको तराशा जाता है, ऐसा सिंपल नहीं होता है ना कोई। अब देखिए यहाँ लाइट गिरी और फिर यहाँ पर टोटल इंटरनल हो गया, इधर आ जाओ, इधर बैठ जाओ किनारे, तो फिर ये लाइट रिफ्लेक्ट हो गई, तो लाइट इसी के अंदर घूमती रहती है। तो एक्चुअली डायमंड नहीं चमक रहा होता है, डायमंड के अंदर जो लाइट भरी होती है वो चमक रही होती है। अब कोई कह दे मान लिया देखो मेरा डायमंड कितना अच्छा है, तो अपना काम करो, डायमंड थोड़े चमक रहा है, लाइट चमक रही है, तो एलईडी लगा लो वो चमकेगी, एलईडी समझो का। <laughs> अब ये है वो नेचुरल एलईडी है, तो ये डायमंड चमकता है, ठीक है। और आजकल तो डायमंड ना समझ में आता, ना समझ में आता वो जो उसमें गेस्ट हाउस झूमर नहीं टंगे होते हैं, झूमर में जो लटके होते हैं वो भी डायमंड शेप में होते हैं। अगर वो भी कोई लटका ले तो समझ में नहीं आएगा सामने वालों को डायमंड है कि वो झूमर का वो लटकाए हुए होता है नहीं होता है, नहीं मैंने ऐसे मतलब बताया। तो ये हो गया स्पार्किंग ऑफ डायमंड। अब तीसरा इसका यूज़ है optical fiber, जिसको सबसे ज़्यादा हम यूज़ करते हैं, optical fiber. ज़रा समझने की कोशिश करिएगा, थ्योरेटिकल है। देखिए optical fiber क्या होता है, जो हमारा कम्युनिकेशन सिस्टम है, शांत रहिए, मतलब शांत तो है ही हो, देखिए इधर <laughs> नहीं वो आदत है शांत रहिए कहने की, तो ये वो बोल दिया। सुनिए ध्यान से, जो, जो मेरा कम्युनिकेशन सिस्टम शुरुआत में था वो कैसा था, हम जब एक एक स्पीकर होता था हमारे पास हाथ में, हेलो, तो हेलो बोलते थे, तो जहाँ पर हेलो बोलते तो वहाँ एक मैग्नेट लगा होता था। हमने जब बोला तो मैग्नेट पे जाके हमारी साउंड ने प्रेशर दिया और वो मैग्नेट ऑसिलेट किया, वहाँ से करंट बनी और वो करंट को तार के माध्यम से हमने भेज दिया, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, अगर करंट तार के माध्यम से जाएगी तो due to the resistance of wire उसकी वो हल्की थोड़ी देर बाद क्या होगी, वीक हो जाएगी। तो हम बीच बीच में उसमें बूस्टर लगाते रहते हैं, बूस्टर लगाते हैं उसकी एनर्जी को बढ़ाने के लिए, और उसको जाके हम कई हज़ार किलोमीटर तक भेज देते हैं। और जहाँ पर वो लाइट या वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी पहुँचनी होती है, वो करंट वहाँ पहुँच जाती है। और वहाँ पहुँचने के बाद हम क्या करते हैं, उसको फिर रिसीव करते हैं करंट को, करंट के ऑसिलेशंस को, और उस करंट को फिर हम साउंड में कन्वर्ट करते हैं, सामने वाले को भेज देते हैं। ये हमारा सिस्टम था कम्युनिकेशन का पहले वाला, ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ कुछ ऐसे लोग हैं वो टप्पा मारे बैठे रहते हैं, वो अपना खेत पे निकले अन्य कार्यों के लिए तो फावड़ा भी साथ ले लिए, दो चार किलोमीटर तार खोद डाले, पता चला हम हलो बोले, हलो वहीं लटका पड़ा हुआ है क्योंकि आगे बढ़ ही नहीं रहा, तार खोद डाले। तो हमने उसका सोल्यूशन। दूसरी बात, due to the resistance of the wire, metal बहुत यूज होगा, रेजिस्टेंस की वजह से वीक बहुत हो जाएगी करंट, उसको बूस्ट करना पड़ेगा, तो हमने लाइट का इस्तेमाल किया, ठीक है। जब हमारे पास एलईडी में बन गई, एलईडी और फोटो डायोड बन गया, ठीक है, लाइट पड़ने पर उस, वो थोड़ा सा सेंसेशन उसमें होता, पढ़ाई आपको पढ़ाया जाएगा सेमीकंडक्टर में। तो हमने क्या किया, जब हमने हेलो बोला ना, तो हमने जब हेलो बोला तो एलईडी जल गई। आपने देखा होगा स्पीकर में एलईडी लगी होती है, और जब स्पीकर बजता है तो एलईडी भी लाइट कम ज़्यादा दिखती होगी। अगर आपको किसी का स्पीकर में एलईडी अगर लगी हो कहीं पर, तो जब स्पीकर बजता है तो वो जलती है। किसी दूसरे के यहाँ देख लेना अगर अपने न लगी हो। यानी कुल हमने हेलो बोला, लाइट बनी, लाइट को हमने एक तार में डाल दिया। वो जो तार में डाला वो क्या है, optical fiber. अब तार में लाइट जाएगी, लाइट की स्पीड कितनी होती है, three into ten power eight lakh हो, किस, कितना है, तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड। निकालो कितनी होती है, three into ten power eight कितना होगा, तीन लाख नहीं होगी तो कुछ भी होगी ना, तीस लाख, तीस करोड़ किलोमीटर, मीट किलोमीटर में बताओ ना, किलोमीटर में आपको कौन निकाले। अब कल्पना करिए लाइट की स्पीड कितनी होती है, यानी हम एक सेकंड के अंदर हमारी साउंड कहाँ पहुँच सकती है लाइट के फॉर्म में, ठीक है। तो हम करते कैसे हैं, इसको बनाते कैसे हैं, देखिए सावधान। हम क्या करते हैं, एक फाइबर लेते हैं, एक पतला सा तार लेते हैं, बहुत पतला होता है आपके हेयर के बराबर, जिसके हेयर हो जानते हैं कितना पतला हेयर होता है, उसी के बराबर, ठीक है। optical fiber यहाँ कहीं बना था, ये देखो बना है optical fiber, ये तो बहुत मोटा बना है दिखाने के लिए, हाँ वो बहुत मोटा बना ही हुआ है। देखो ये बहुत पतला होता है, ये हमने बनाया। अब यहाँ दिखाने के लिए थोड़ा मोटा बनाना पड़ेगा ना। इसका रिफ्रेक्टिव इंडेक्स कुछ होगा, इसको कहा जाता है, इसका नाम कुछ दिया है, कोर साइज कहते हैं, कहीं अगर नाम लिखा हो, इसको कोर कहते हैं। अरे यार उसमें देख रहे थे तुमने उछील लिया, वो लाओ उधर, उसमें लिखा हुआ है, इसका वैल्यू देखनी पड़ेगी ना। इसको कहते हैं कोर। क्या कहते हैं इसको? कोर कहते हैं। इसका कुछ रिफ्रेक्टिव इंडेक्स होता है, इसके बाहर एयर है ना, तो ये ग्लास कैसा मीडियम है? डेंसर है, ग्लास है ना ये, और इसके बाहर एयर है। हम क्या करते हैं, इसके ऊपर एक, अच्छा ये बनाया, इसके ऊपर हमने एक ग्लास और लगा दिया, ठीक है। तो अंदर वाले को कोर कहते हैं और अं-, इसके ऊपर एक ग्लास और लपेट दिया हमने। लेकिन जो लपेटा है ग्लास, उसका इंडेक्स जो है ना, अंदर वाले का म्यू वन है इंडेक्स, इसका क्या इंडेक्स है? म्यू वन, और बाहर वाले का म्यू टू है। तो mu one is greater than mu two, यानी अंदर वाले का इंडेक्स बाहर वाले के इंडेक्स से ज्यादा है। एक कम, कम इंडेक्स का ग्लास लपेट दिया, ग्लास ही लपेटा, उसे कम इंडेक्स का ग्लास लपेटा, ठीक है। अब देखो ये इतना पतला ल-, तार है कि जब लाइट को हम देखो, बहुत जैसे बहुत मोटा तार हो तो लाइट ऐसे जा सकती है ना, अगर लाइट बहुत पतला कर दो, बिल्कुल पतला, तो लाइट सीधे जाएगी ना, टकराएगी कहाँ जा करके। अगर टकरा भी गई प्रैक्टिकली समझिएगा तो एंगल 180 के आसपास होगा जा करके, नहीं होगा। अगर आप बहुत पतला तार लेते हो, ये बहुत पतला तार ले लो और कहते हो इसके अंदर लाइट खींचिए, तो लाइट ऐसे जाएगी, तो जब अगर टकराएगी भी तो 180, 189, नहीं, वन सिक्सटी फाइव ऐसे टकराएगी ना। तो इसका जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है ना, ये critical angle से बहुत बड़ा होता है। तो दूसरी बात, उसके ऊपर जो लिपटा हुआ था उसको क्लैडिंग कहा जाता है। क्या कहते हैं? क्लैडिंग। इस ये ऊपर जो तार, जो ग्लास लपेटा गया है, इसको क्लैडिंग कहते हैं। और इसके ऊपर एक काला काला तार लगा देते हैं, इसको बंद कर देते हैं। तो इसमें लाइट इस प्रकार से चलेगी नहीं, समझे? अब सिंपल सी बात, लाइट बाहर नहीं जा सकती है। और लाइट की स्पीड क्या है? Three into ten power eight. तो लाइट यहाँ से हम हेलो बोले थे तो हम, हमने साउंड क्रिएट की थी ना, हमने उस साउंड एनर्जी को किसमें कन्वर्ट किया? लाइट में, और लाइट को यहाँ पे डाल दिया, ठीक। और ये लाइट जो स्पीड है वहाँ जहाँ पहुँचना पहुँच गई। एक तो ये वीक नहीं पड़ेगी, जब तक वीक पड़ेगी पड़ेगी तब तक वो पहुँच गई होगी, ठीक है। और जहाँ पहुँची वहाँ पर हमने क्या किया है, अपने जो साउंड थी ना, हमने हेलो बोला था, हेलो से साउंड क्रिएट हुई, साउंड से करंट क्रिएट हुई, करंट से लाइट क्रिएट हुई, लाइट इसके अंदर गई। अब ये लाइट फिर वहाँ जाएगी, फिर वहाँ करंट क्रिएट होगी, फिर साउंड में क्रिएट होगी, हमको आवाज़ सुनाई पड़ेगी।
बीच में कहीं तार पकड़ा तो करंट नहीं लगेगा।
नहीं, करंट नहीं होती इसमें, कहाँ करंट है इसमें? तो पकड़ के देख लो भाई, हमने तो पकड़ा नहीं कभी तार। ये इसमें करंट नहीं होती, इसमें लाइट होती है। अब इसको तुम बेचो जा करके। अब तुम पहले बात तो जो चोर होते ना इंडिया वाले, तो चोरी करो इसको। पहले बात तो आपको चोरी करने के लिए सुबह खेत पे जाना पड़ेगा 3 बजे,
हाँ पहले
नहीं नहीं, मिल तो तुम ही जाओगे तो वो कहाँ कहाँ कौन है? तीन बजे जाना पड़ेगा, और तीन बजे के बाद दस फीट आठ फीट नीचे है, आठ फीट खोदो पहले जा करके, और अगर दस पाँच फीट तुम खोद भी ले गए तो प्लास्टिक के आपने देखा होगा रोड पे मोटे मोटे तार पड़े होते हैं, उस तार के अंदर ये optical fiber होते हैं, उनको तुम खोद लाओ और किसी को बेचो आकर के, कहेगा ये क्या है, तो काहे कितनी मेहनत कोई करेगा, ठीक है। तो ये optical fiber इसमें इसका हम इस्तेमाल करते हैं, यानी कम्युनिकेशन की दुनिया का ये बेताज बादशाह है, ठीक है। दूसरा इसका यूज़ क्या होता है, सुनिए ध्यान से, सावधान, आप सुनिए ध्यान से। आपके पेट के अंदर हमें जांच करनी है, ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसमें एक लाइट भेजनी पड़ेगी ना। अब लाइट इतना बड़ा तार घुसेड़ दें पेट में घुसे, आ खोल मुंह साला, नहीं जाएगा ना, छेद कर देते हैं आदमी, पहले तो यही होता था ना। अब हम क्या करते हैं, एक optical fiber आपके मुंह में डाल दिया ऐसे, ठीक है, बहुत पतला होता है, और डाल के अंदर किया, और वो डबल है वो optical fiber, कैसा है वो डबल, मतलब जो optical fiber आपके पेट में डाला है वो एक्चुअली में ऐसे ट्यूब टाइप की है, ऐसे टाइप की है, ठीक है। लाइट भेजी और लाइट यहाँ रोशनी पड़ेगी ना, लाइट वापस लौट के आ गई, तो हम आपके पेट के अंदर की पूरा वह सिस्टम देख लेंगे। वो अलग की बात है, चाहे जितना हम सब कुछ देख लेते हैं, लेकिन जब ऊपर वाला देखता है तो हम कुछ नहीं देख पाते हैं, वो सब हमको सब कुछ मालूम है। ये रोग का ये दवा, ये रोग की ये दवा, किडनी की ये दवा, इसकी ये दवा, यूटी, सबकी दवा हमको हमारे पास है। लेकिन ऊपर वाला जब कहता है दवा बंद आजा, तो एक अलग बात है। तो इस प्रकार से optical fiber का इस्तेमाल हम मेडिकल लाइन में कर सकते हैं, कम्युनिकेशन में कर सकते हैं। आप लोगों ने देखा भी उसको है, कहाँ देखा आपने? सुनिए ध्यान से, कभी आप बज-, मेला वेला लगता है, वहाँ पर प्लास्टिक के बहुत पतली पतली सींकें बिकती हैं, बहुत पतली, वो नीचे पॉट लगा होता है, उसमें लाइट होती है, वो ऊपर चमकती हैं। होता क्या है कि ये एक पॉट बना दिया हमने, यहाँ बहुत सारी एलईडी जला दी हमने, ठीक है, और इसमें एक पतला सा optical fiber लगा दिया, इसके अंदर लाइट जा रही है, और लाइट जहाँ ऊपर निकलेगी वहाँ वो लाइट चमकेगी, ठीक है। तो इस प्रकार से हम यूज़ कर सकते हैं। दूसरा, होटल्स वगैरह जो बड़े-बड़े होते हैं, ठीक है भाई, जहाँ पर थाली पाँच हज़ार की मिलती है, अब जहाँ पर बीस रुपए की या प-, या पच-, या पचास रुपये में भरपेट भोजन मिलेगा, वहाँ तो हैंडपम्प पे खाना, सब पानी पी लो, सब ऐसे चलते हैं। लेकिन आपको तो स्टैंड, स्टेटस मेंटेन करना है, पाँच हज़ार की थाली, तो उसमें क्या होता है देखिए, अब होटल में आप खा भी रहे हैं, ये यहाँ पर एक शावर लगा हुआ है, ठीक है, फव्वारा लगा हुआ है। अब फव्वारे में ऐसे बहुत सारे नल होंगे, ऐसे नीचे नल होंगे ना, यहाँ पर नल में हमने क्या किया, एलईडी लगा दी, अलग अलग कलर की एलईडी लगा दी। अब देखो इस फव्वारे से पानी ऐसे जा रहा है ना, पानी कैसा मीडियम है, डेंसर मीडियम, और बाहर क्या है, ये बहुत पतली पाइप है। अब यहाँ से लाल कलर की एलईडी जली, अब एलईडी जली तो लाइट बाहर निकलना चाहती है ना, लेकिन बहुत पतला होने की वजह से इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस बहुत छोटा है, इसलिए लाइट बाहर नहीं निकल पाती। लाइट कहाँ निकलेगी, जहाँ से फव्वारा ख़त्म होगा। तो फव्वारा के सबसे ऊपर आपको कलर दिखाई पड़ेगा, हैं? नहीं, गंगा बैराज में जो भी हम नहीं जानते। हम एक बार एक जगह होटल गए थे फ्री में चाय पीने के लिए एक लोगों के साथ में, तब डेढ़ सौ रुपये की चाय वहाँ मिली थी, सन सत्तासी या अट्ठासी में, डेढ़ सौ रुपये की एक कप चाय। तो वहाँ पर था बढ़िया, नहीं वो तो ऐसे ही मिल गई थी, बताएंगे कैसे मिली थी। तो समझ में आ गया ये सब आपके। तो ये तो यूज़ नहीं है, ये तो मिसयूज है। डेढ़ सौ रुपये चाय पिला के लाइट दिखा रहे हैं, हम कहते हैं हमको अंधेरा कहीं कैसे लाइट से चाय दे दो, हैं? हैं? कहें दो रुपये की चाय, कि दो रुपये की चाय, हाँ दो रुपये की चाय। कैसे? कि हमारे बहुत बड़े बड़े लोग आते हैं, अक्सर चाय छोड़ देते हैं, एक कप पियेंगे थोड़ी तो नीचे छोड़ ही देते हैं ना, हम उसे इकट्ठा कर लेते हैं, वो अठन्नी की भी हो जाती है, वो अलग की बात है। समझ में आ गई बात? तो ये आपके total internal reflection के कुछ यूजेज हैं, इन्हें पढ़ लीजिएगा। इस प्रकार से चैप्टर समाप्त।